हाई गाइस वेलकम टो एक्जैम वेग सो यह हमारा थर्ड लेक्चर है हिस्ट्री की लेक्चर सीरीज का एपी एफ एफ एंफोर्स्मेंट ऑफिसर 2020 एक्जैम के लिए पहले में हमने थोड़ा सा एक आईडिया दिया था और स्टार्ट किया था जब ब्रिडिश आया थे इस इंडिया कंपनी यहां पर आई थी तिल 1857 उसके बाद हमने आपको सेकंड लेक्चर जो की बहुत ही इंपॉर्टन लेक्चर और उसमें से पक्का कम से कम तीन से चार आप बारे में आपको बताया था ठीक है इस लेक्चर में एक और बहुत इंपर्टन टॉपिक हम दे रहे हैं इंप्टन गवनर्ट यस एंड वाइसरोई जो इंपॉर्टेन गववनर्ट एंब इसमें last mile लिए हैं उसके बाद इस lecture के बाद जो fourth lecture होगा again this is not very big again that lecture will going to be a big lecture long lecture उसमें आपका पूरा जो 1857 के बाद से जो important events वेंट्स को इंडिया नेशनल कॉंगरेस का फॉर्मिशन उसके बाद से जो मारा freedom struggle चला है till independence वो सब उसमें एक या दो lectures में cover करके history पूर कवर कर जा लाइगा last year previous जो year के questions है वो सब cover करेंगे तो let's start ठीक है तो जब initially जब Eastern के company आई थी तब हुआ गया था कि battle of plassi और battle of boxer वगरा वह तो जो हमने discuss कर रहे हैं उसके बाद जो Eastern कंपनी का था Bengal पे एक तरह कैसितने की कभज़ा हो गया तो तो एक administrator तो चाहिए था तो जो initially जो पोस्ट का जो नाम था वो था governor general of Bengal Lord Warren Hastings 1772 से 1785 में यह हमारे first governor general थी Bengal के इसलिए यह significant है और इनका आपको नाम पता होना जरूरी है कि पहले governor general of Bengal कौन थी Lord Warren Hastings Lord Cornwallis I in on a introduce permanent settlement of Bengal introduction of civil services in India तो यह कुछ reforms वगेरा लेके आए थे पर वोने शैतलमेंट अंग बाड़े में चाहू तो पर सकते हैं जमीनदारी system से रेके थे फिर Lord Wellesley, he adopted the policy of subsidiary alliance, which is a system to keep Indian rulers under control and to make British supreme power. तो उसमें क्या करते थे कि जो British, basically East India Company प्रिशामी थी वो अटेक करते थे, या फिर वो संधी करते थे जो Indian rulers, छोटे-छोटे प्रोविंसे के जो रूलर्स होते थे, कि भई एक तरीके से इसे राज हम करेंगे और आपको हम गद्धी देदेंगे, कि आप प्रजा के लिए आप ही हो, और जो आपके से रेवेन्यू कलेक्ट होता है, जितनी भी खेती वाड़ी होती है, और जो आप रेवेन्यू कलेक्ट होती है, उसका एक हिस्सा, आप Britishers को दो और यह आगे जाकर 1857 के जो रिवोल्ट हुआ था, उसमें से एक कारण यह भी बना था, फिर उसके बाद 1828 से, गवर्नर जेनरल अफ इंडिया, जो गवर्नर जेनरल अफ बेंगॉल था, वो गवर्नर जेनरल अफ इंडिया होगे, क्योंकि आपकी मद्रास प्रविंस आगे और आपके जो प्रोविंस से वो कापी सारी अवद वगएर आगे थी, तो लॉर्ड विलियम बेंटिंग, 1828 से 1835, वे फर्स्ट गवर्नर जेनरल अफ इंडिया, ठीक है, तो लॉर्ड विलियम बेंटिंग ने, ही करीड आउट मैनी सोशल रिफॉर्म्स, एबोलिशन ओ सती जो प्रथा होती थी, और और भी कई सारी विडो, रिमेरिज वगएरा जो होती थी, विद थे हल्प आफ राजयर राम महन रॉय, ओके, ही अलसो सप्रेस्ट फीमेल इंट्वेंटिसाइड चाइड साक्रिफाइस, तो बिसिकली लॉर्ड विलियम बेंटिंग, फर्स्ट एक तो फर्स्ट ट्रेलरी लाइन, बॉम्बे टू थाने हम पढ़ते हैं कई एक्जैम्स में यह पॉइंट आता है, और फर्स्ट टेलिग्राफ लाइन, इनके टाइम पर हुई, इन्हों है दॉक्टरेन अफ लैप्स, इंट्रोड्यूस करें, दॉक्टरेन अफ लैप्स ब जब यह हमारा जो 1857 का जो वार था, उसका एक तरीके से उसके लिए आप कह सकते हो कि स्मोक बनने लगाता है, ठीक है, फिर 1857 रेवलिशन हुआ, तो पोस्ट वास ओल्ड वाइसरोई, 1857 के बाद ब्रिटिश, आप कह सकते हो, ब्रिटिश क्वीन, जो ब्रिटिश किंडम थ उन्होंने ही एड्मिनिस्टेशन को ले लिए ते इस इंडिय कंपनी के हाथ से, तो लॉर्ड कैनिंग, यू लास्ट गवर्नर जनरल, लॉर्ड अलोधी के बाद, लास्ट में जस्ट वो आये थे, मूटिनी से जस्ट पहले, तो वो लास्ट गवर्नर जनरल अफ इंडिया उन्होंने ही डॉक्ट्रेन फ्लैप्स, अपने यह किसा वापिस ले लिया था, बैटल अपने रिवाल्ड फ्टी सेवन के बाद, फिर आए लॉर्ड मयो, इनके टाइम पर फर्स सेंस अफ इंडिया वाज हैंड इंडिया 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 इसलिए यह यह पॉपुलर है, और मयो कॉलेज भी है, ठीक है, यह आपको चेक करना है कि मयो कॉलेज कहां पर है, एक नॉर्डन इंडिया के राज्य में है, फिर लॉर्ड लेटन आए, यह फेमस है कि यह बहुत ही रिप्रेसिव, बिसिकली जो हमारे वाइस रोय थे, इनके टाइम पर दिली दर्बार ऑफ और द्रफेसिग के इनके गाँ वाइनर स्थे द्धी रिप्रेसे एक और आपका कौें में लॉर्ड लिटन के लॉर्ड रिपन है, उनहें काफी moderate माना गया उन्होंने इंडियन जो उस टाइम पर चोटे प्रोविंसेस के रूलर्स थे और जो लोग थे कुछ freedom fighters तो नहीं आप कह सकते हैं बट हाँ नेशलिस्ट जो इंटलेंज इंटलिजेंसी या था mostly Kolkata बगरा से operate करती थे वों कैलकता था उस time पर कैलकता थे तो इन्होंने काफी साथ दिया था order पर नहीं फर्ट फर्स फेक्ट्री एक्ट वस पास्ट दियूरिं इस टाइब की पूही झाएबिटेट चािड लेबर के लोने छे चाइगा तो इलबर्ड बिल वास पास भाल मिधी rhy होई थी सब्सक्राइब तो फॉर जो इम्हों से उचकें सब्सक्राइब के करो चमावार इसे हुआ पर जज्जमेंट पास नहीं कर सकती, ऐसा ही कुछ इलबर्ट बिल का कॉंट्रोवर्सी हुआ था, तो लॉर्ड अर्पन ने ये पास किया था, पास्ट लोकल सेल्फ गवर्नेंट एक्ट इन 1882, उसके बाद लॉर्ड करजन है, लॉर्ड करजन बहुत ही इंपोर्टेंट है क् लॉर्ड हार्ड इंज, पार्टिशन ऑफ बेंगॉल वस एनल्ड और कैंसल्ड उनिस्सो ग्यारा में, और जो कैपिटल था, कैलकटा से शिफ्ट करके दिल्ली हुआ था, तो स्टार्टिंग में कैलकटा कैपिटल था, दिल्ली हुआ था 1911 में, तो ये फैक्ट आपको है थे 1915 में, और होम रूल मुवमेंट वाज लॉंच भाई एनी बेसंट, ठीक है, फिर लॉर्ड चैंप्स फॉर्ड है, उनके टाइम पर रॉल एक्ट हुआ, तो आपको ये इसी तरीके से याद रखने है, कि एक मेन इवेंट आप हो सकता है, क्वेशन इस तरीके से या सक रिफर्म्स हुए थे, ठीक है, एक तरफ तो बिटिश सरकार ना रॉल अटेक्ट करा था, जो कि रिप्रेसिव था, और मॉंटेक चैंप्स फॉर्ड रिफर्म्स थे, जो कि प्रोग्रेसिव थे, तो इसे केरट एंड स्टिक पॉलेसी भी उनकी कहा गया है, ठीक है, जलिया से हुआ था, फिर्स्ट राउंडेबल कॉन्फेंस, फिर लॉर्ड विलिंग्दन, पूना पैक्ट, सेकंड और थर्ड राउंडेबल यह उत्रना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, फिर लॉर्ड लिंदित को इंपॉर्टेंट को इस ताइम पर कुई इंडिया मुवमें सब्सक्राइब बहुत बड़ा एक मुवमेंट था, ठीक है, इस फाइनल भी फ्रीडम का एक बहुत बड़ा मुवमेंट का जाते हुए इसके कुछ सालों बात तो हमें इंडिपेंडेंट मिली गया था, और सेकंड वर्ड वाल भी तभी हुआ था, लॉर्ड वेवल, वेव मुवमेंट बैटन आगे थे, जो की लास्ट वाइसरोय थे, क्योंकि इंडिया को इंडिपेंडेंट मिली थे, फर्स्ट गवर्नर जनरल अफ फ्री इंडिया थे, लॉर्ड मॉंट बैटन, इसके बाद सी राजय को पालचारी बने थे, फर्स्ट इंडिया तो ये हमारे वा इसमें आपको याद रखना है कि किस नहीं करा था, कौन से लीडर निंके साथ अटोशेयर थे, तो इत फोड बाइम एच्पी ब्लवेट्सकी एंड करनल M. S.Colcott, ये थे थे थो बिटिशें थी, बट इस इंडिया थे थे इंडिया थे, इंडिया थे, थे इंडिया थे, इ ब्लव देटा, स्पेशल रिलेशन्शिप कोड बेश्टेबलिश्ट बेफिन परसंस व्लेंड गॉड बाइं कंटेंप्लेशन आप्रेयर, को टो थे इंडिया में किस ने थे थे, वो किया था, एनि बेसेंट ने, जब वो प्रेजिडेंट बनी थी, एक फ्रीडम फाइडर तो इस फर्स एडिटर ओफ विकली केसरी, केसरी आप एक बास सर्च करों कि किसने फॉर्म के था, बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्रीडम फाइटर थे, एंड इस इन इंपॉर्टेंट कॉचिन, मैं अपसे सर्च करने के लिए इस पर गयता हूं, जिसी आपके अंदर भी वो आपकल सुधार, इंपॉर्टेंट पॉंकी एक बाइब भी विट फुट के नसी दुटुए झा इंपॉर्टेंट विच्छ ग्रओंग थे दी के सिए, लेडिक एंड इस पिर प्रीडम चेक्श्पेर में इंटु आपके पॉर्टेंट आए नो इस अमारे दो आने का ताइम आगे है, so all the very best, thank you.